अगर आपने अपना e shram card बनाया है और आप अगर उसे डिलीट करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। e shram card delete करने का ऑप्शन आपके ई श्रम पोर्टल पर आ चुका है। E shram card delete करने के लिए आपको इस पेज पर आ जाना है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस पेज पर आने के बाद राइट साइड में आपको अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑलरेडी रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर इंटर करना है। उसके बाद कैप्चा फिल करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ डालेंगे, उसके बाद सबमिट। उसके बाद आप अपना आधार नंबर डालेंगे, नीचे ओटीपी का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, फिर से कैप्चा फिल करेंगे, फाइनली सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओटीपी यहाँ पर आएगा, ओटीपी यहाँ डालेंगे। उसके बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपको अपना e shram card delete करने के लिए नीचे बॉक्स पे क्लिक करना है। इसमें आप देख सकते हैं कि ऐसा करने के बाद आपका आधार से जो डेटा आपके ई श्रम पोर्टल पर रजिस्टर्ड है वो पूरा ई श्रम पोर्टल से डिलीट हो जाएगा। फाइनली e shram card delete करने के लिए इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे, अपडेट ई केवाईसी इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका कार्ड सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा। फिलहाल जब हमने इस ऑप्शन पे क्लिक किया तो कोई भी एक्शन परफॉर्म नहीं हुआ। हो सकता है नया फीचर है इसलिए अभी इस पर काम चल रहा हो, लेकिन जब भी ये फीचर सक्सेसफुली वर्क करने लगेगा आप सेम प्रोसेस के द्वारा आप अपने e shram card को आसानी से डिलीट कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको e shram card delete करने का A to Z complete process बताया। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक करिए, फ्रेंड्स में शेयर करिए और हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही टेक रिलेटेड जेन्युइन कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।